हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome है आप सबका हमारे YouTube channel Vi Filmy पर। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ top 3 south crime action thriller movies जो आपको अपना फैन बना लेंगी और आप इन्हें बार-बार देखना पसंद भी करेंगे। इन सभी मूवीज में आपके फेवरेट सुपरस्टार्स तो हैं ही, साथ ही इन मूवीज के क्लासिक सीन्स और स्टोरी भी कम नहीं है। इन सभी मूवीज में आपको देखने को मिलेंगे कुछ बेहतरीन action सीक्वेंसेस और साथ ही ढेर सारा क्राइम। तो चलिए वीडियो को बिना स्किप करे हमारे साथ बने रहें और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फ्रेंड्स, हमारी लिस्ट में सबसे पहले नंबर 3 पर आती है साल 2017 में रिलीज हुई एक काफी जबरदस्त south crime action thriller movie Bhairavaa. ये एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 5.9 आउट ऑफ 10 की अच्छी रेटिंग्स मिली हैं और 78% गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। मूवी के कास्ट में हमें नजर आते हैं थलापति विजय, कीर्ति सुरेश, डैनियल बालाजी और अर्पणा विनोद जैसे और भी कई सारे बेहतरीन एक्टर्स। मूवी की कहानी के बारे में बात करें तो कहानी में भैरवा नाम के एक चेन्नई में रहने वाले वसूली एजेंट को दिखाया गया है जो गांव में रहने वाली मल्लार विजी नाम की लड़की से प्यार करता है। मल्लार विजी भैरवा को अपनी परेशानी के बारे में बताती है कि कैसे पीके नाम का एक गुंडा उसको और उसकी सहेलियों को काफी समय से तंग कर रहा है, क्योंकि मल्लार विजी ने कभी पीके को उसके दोस्त की हत्या के मामले में कोर्ट में घसीटा था। अब पीके उससे बदला लेना चाहता है और उसके पीछे पड़ा है। ऐसे में आगे कहानी में देखना काफी action thriller से भरपूर रहता है कि भैरवा कैसे मल्लार विजी और उसके साथ पढ़ने वाली छात्राओं को पीके के जुल्म से बचाता है जो पीके के जाल में फंस चुकी हैं, और पीके की असलियत सारी दुनिया के सामने कैसे आती है, ये सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। अच्छी मूवी है जिसे आप एक बार जरूर एंजॉय कर सकते हैं। ये मूवी यूट्यूब पर हिंदी डब में अवेलेबल है, जल्दी से इसे देख लें। फ्रेंड्स, हमारे चैनल Vi Filmy को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बिना रुके यूं ही मिलती रहें। नेक्स्ट हमारी लिस्ट में नंबर 2 पर आती है साल 2021 में रिलीज हुई एक do not miss south action crime thriller movie Mirugaa. ये एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 6.1 आउट ऑफ 10 की काफी अच्छी रेटिंग्स मिली हैं और 75% गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। मूवी में लीड रोल निभाते हमें नजर आते हैं नायरा शाह, श्रीकांत, राई लक्ष्मी और वैष्णवी चंद्रन जैसे और भी कई सारे एक्टर्स। अब बात करें मूवी की बेसिक स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी में लक्ष्मी नाम की एक विधवा महिला को दिखाया गया है जो अपने बच्चे के साथ ऊटी में रहती है और एक अरबपति औरत है। लक्ष्मी की छोटी बहन लक्ष्मी को बिल्कुल पसंद नहीं करती क्योंकि उसके पिता ने कभी सारी दौलत लक्ष्मी के नाम पर कर दी थी और उसे जायदाद में से हिस्सा नहीं मिला था। इसी नफरत के चलते वो जॉन नाम के एक सीरियल किलर की मदद से अपनी बहन को खत्म करवाना चाहती है। जॉन लक्ष्मी से दोस्ती करता है और धीरे-धीरे उसे शादी के लिए मना भी लेता है, लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब लक्ष्मी के पड़ोस में रहने वाली एक औरत जिसका नाम सुभद्रा है उसे इस प्लान के बारे में पता चल जाता है और वो जॉन को ब्लैकमेल करने लगती है। पर जैसे ही जॉन को पता चलता है कि लक्ष्मी के पास अपार संपत्ति है, वो अपना प्लान चेंज कर लेता है। अब आगे कहानी में देखना काफी क्राइम और thriller से भरपूर रहता है कि तीनों में से अपने प्लान में सफल कौन होगा और जॉन का अगला प्लान क्या रहेगा, वो लक्ष्मी का मर्डर करेगा या फिर कहानी एक नई दिशा की तरफ रुख करेगी। जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। काफी अच्छी मूवी है जिसकी स्टोरी लाइन और एक्टिंग की बात की जाए तो ये तीनों ही यूनिक हैं। ये मूवी आप सबके लिए यूट्यूब पर हिंदी डब में अवेलेबल है, जल्दी से इसे देख लें। और अब फ्रेंड्स फाइनली हमारी लिस्ट में नंबर वन पर आती है साल 2021 में रिलीज हुई एक superhit south crime action thriller movie Akhanda. ये एक तेलुगु लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को आईएमडीबी की तरफ से 6.9 आउट ऑफ 10 की जोरदार रेटिंग्स मिली हैं और 86% गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। मूवी में अपनी शानदार एक्टिंग के साथ हमें नजर आते हैं नंदमुरी बालाकृष्णा, शामना कसीम, प्रज्ञा जायसवाल और नितिन मेहता जैसे और भी कई सारे बेहतरीन एक्टर्स। अब बात करें मूवी की कहानी के बारे में तो कहानी में जंगल में एक खदान को दिखाया गया है जहां कॉपर की खुदाई चल रही है। दुनिया को दिखाने के लिए ये कॉपर की खुदाई है, लेकिन जंगल में चुपचाप तरीके से यूरेनियम ढूंढकर निकाला जा रहा है जिसका उपयोग खतरनाक हथियार बनाने में किया जाना है। इस खदान के मालिक वरदा से सब डरते हैं, लेकिन वरदा सिर्फ एक ही बाबा की बात मानता है जिसमें भविष्य को देखने की ताकत है। अब कहानी दूसरी ओर रुख करती है जहां मुरली नाम के एक लड़के को दिखाया जाता है और वो वरदा को खुदाई के खतरनाक काम करने से रोकता है। वरदा मुरली को ही गायब करवा देता है, लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब हूबहू मुरली जैसा दिखने वाला शख्स सामने आता है जिसका नाम अखंड है और उसे भगवान शिव का अवतार कहा जाता है। अब आगे कहानी में ही देखना action thriller प्रोवाइड करने वाला रहता है कि अखंड वरदा को खुदाई करने से कैसे रोकता है, अखंड और मुरली का आपस में क्या संबंध है और क्या सच में अखंड भगवान शिव का अवतार है या नहीं। ये सब जानने के लिए आप इस फिल्म को जरूर देखिए। सुपर्ब एक्टिंग और जबरदस्त स्टोरी लाइन वाली ये मूवी यूट्यूब पर हिंदी डब में अवेलेबल है, इसे बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। मूवी आपकी फेवरेट मूवी लिस्ट में जरूर ऐड होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं कल एक और ऐसी ही शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।